तो चलिए दोस्तों ये क्वेश्चन डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, company has a normal capacity of 120 machine. एक कंपनी है उसकी कैपेसिटी 120 मशीन्स की है, मतलब बजटेड कैपेसिटी है। नॉर्मल का मतलब budgeted capacity. Working 8 hours per day, एक दिन में 8 घंटा काम होता है उसके अंदर होना चाहिए, और 25 डेज जो है वो मशीन चलती है। Fixed overhead are budgeted at 1,44,000 per month. एक महीने के फिक्स्ड खर्चे दिए हुए हैं। एग्जाम में अगर आपको एक साल के दिए रहे तो उसको एक महीने में कन्वर्ट कर लेना, क्योंकि डेटा एक महीने के अंदर चल रहा है, ठीक है। Standard time required to manufacture 1 unit of product, final product जब आप बनाएंगे तो आपको 4 आवर्स लगने चाहिए। अब सिर्फ अप्रैल मंथ के ऊपर क्या बोला है, the company worked 24 days of 840 machine hours per day and produced these much of units of output. April के अंदर इन्होंने 24 दिन काम किया और 840 machine hours per day produce किया। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि देखो आपके पास में 120 मशीन्स थी और हर एक मशीन को आप दिन में 8 आवर्स चला सकते थे। इसका मतलब आप सारी मशीन्स को एक दिन में 960 आवर्स चला सकते थे, बट एक्चुअल में आपने जितने भी मशीन आवर्स एक दिन में चलाए वो 840 थे। इसका मतलब सारी मशीन्स एक दिन में कितने घंटे चल पाई, ठीक है। फिक्स्ड ओवरहेड्स आपका 1,42,000 दिया है। सारे फिक्स्ड ओवरहेड के वेरिएंस पूछ लिए हैं अपने लोगों से। तो चलिए सबसे पहले अपने लोग शुरू करते हैं इसमें आ, अपने वेरिएंसेस से। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक डेटा लिखेंगे। फिक्स्ड ओवरहेड के अंदर हम लोग दो कॉलम बनाएंगे हमारे, बजट एंड एक्चुअल, बस इन दो कॉलम्स के बेसिस पर बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे हम लोग कि हमारी यूनिट्स कितनी है। तो आप बोल देंगे कि भाई हमने जो प्लान की थी यहाँ पर आपकी प्लान्ड यूनिट्स बताई गई है क्या। देखो यहाँ पे ये ज़रूर बताया गया है कि एक यूनिट के अंदर कितना टाइम लगना चाहिए था बजट के हिसाब से, बट टोटल यूनिट्स नहीं बताई गई है, राइट। तो आप इसमें देखो एक यूनिट का टाइम बताया गया है, अगर आप कंपनी का टोटल टाइम पता लगा लो तो आप नंबर ऑफ़ यूनिट्स पता लगा सकते हो। तो आप क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे देखो हमारी जो कंपनी है, मैं यहाँ पर एक बार हैश लगा देता हूँ, हमारी जो कंपनी है वो 120 उसके अंदर मशीन्स है, जैसा कि बोला गया है। हर एक मशीन 8 घंटे चलेगी एक दिन में और 25 दिन वो चलेगी, ठीक है। तो आप बोलेंगे 8 मशीन्स होगी तो एक दिन में 960, इन दोनों को जब मल्टीप्लाई कर लेंगे तो 960 आवर्स हमारी मशीन चलेगी। और 25 डेज़ के अंदर हमारे पास में कितने आवर्स हो जाएंगे, तो कैलकुलेटर के अंदर आप बोलेंगे 960 मल्टीप्लाइड बाई 25, तो आप बोल देंगे 25 डेज़ के अंदर हमारे 24,000 जो है वो घंटे हो जाएंगे टोटल, ठीक है। अब आपको पता है कि एक यूनिट को बनाने के लिए 4 घंटे लगने चाहिए, जो यहाँ पे लिखा है। तो यूनिटरी मेथड के हिसाब से आप बोलेंगे एक यूनिट के लिए 4 आवर्स लगने चाहिए।
तो 24,000 आवर्स के अंदर हमारी कितनी यूनिट्स बनेगी, तो आप बोल देंगे ये बनेगी हमारी 6,000 यूनिट्स, ठीक है। तो आप बोल देंगे ये हमारा बजट के अंदर 6,000 यूनिट हम लोगों ने यहाँ पे लिख दिया है और इसके ऊपर हैश लगा दिया तो हैश वहाँ पे डिफाइन हो गया। एक्चुअल में कितनी यूनिट्स बनाई आप लोगों ने, आप बोलेंगे एक्चुअल में 5,305 यूनिट्स बनाई हम लोगों ने। तो यहाँ पे 5,305 यूनिट्स हम लोगों ने एक्चुअल में बनाई, ठीक है। उसके अलावा हम लोग यहाँ पे अपना फिक्स्ड कॉस्ट लिख लेंगे, fix cost simply. Fix cost कितना है, आप बोलेंगे हमने जो प्लान किया था वो था 1,44,000, हुआ है 1,42,000। तो आप यहाँ पे लिख देंगे जो हमने प्लान किया था वो 1,44,000 किया था, हुआ है 1,42,000 का, ठीक है। बस, और डिटेल्स के ऊपर बात करेंगे। सबसे सिंपलिस्टिक हम सबसे पहले हमारा वेरिएंस निकालेंगे, जिसको हम लोग बोलेंगे हमारा फिक्स्ड ओवरहेड वॉल्यूम वेरिएंस, कि भाई आपकी क्वांटिटी की वजह से कितना वेरिएंस आता है। सुनिएगा ध्यान से, देखिए कंपैरेटिवली देखिए आपकी कितनी कम या ज़्यादा यूनिट्स बनी। आप बोलेंगे 6000 का प्लान किया, बनी 5305 ही, कम यूनिट्स बनी ना, मतलब आपकी कंपनी के लिए तो बुरा ही हुआ ना। तो आप बोलेंगे हमने 6000 का प्लान किया था, 5305 ही बनी, मतलब कम यूनिट्स बनी। कितनी कम यूनिट्स बनी पता लगा लेते हैं। एक सेकेंड, माइनस सिक्स थाउजेंड, तो आप बोल देंगे सिक्स नाइन्टी फाइव यूनिट्स कम बनी। इसको किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, आप बोलेंगे ये नंबर है, ये यूनिट्स का नंबर है, तो इसको रिकवरी रेट पर यूनिट से मल्टीप्लाई कर देंगे। वो कैसे निकालेंगे, इतना सारा खर्चा, इतनी सारी सिक्स थाउजेंड यूनिट्स के लिए, तो एक यूनिट के लिए कितना खर्चा, आप लोग बोल देंगे one lakh forty four thousand divided by six thousand. तो आप बोल देंगे एक यूनिट के लिए हमारा जो खर्चा है वो ट्वेंटी फोर है। अब इसको हम लोगों ने जैसे ही ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास में जो फाइनल नंबर आएगा वो देख लेते हैं। तो मल्टीप्लाइड बाई ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो ये जो नंबर आता है ये sixteen thousand six hundred and eighty आता है, जो कि हमारा एडवर्स है। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने कम यूनिट्स बनाई, sixteen thousand six hundred and eighty, ये हमारा adverse fixed overhead volume variance आता है। I hope कि आपको ये वाली बात तो समझ में आई होगी। अब देखो इसी को दूसरा तरीके से भी हम लोग निकाल सकते हैं, वो कैसे निकाल सकते हैं उसके ऊपर भी हम लोग बात कर लेते हैं, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले इसको निकालने के लिए मैं यहाँ पे और लिख देता हूँ। अब आपको इसमें अलग तरीके से सोचना है। आपको ऐसा सोचना है कि भाई हम लोगों ने मार्केट में 5305 इतनी यूनिट्स बनाई, और देखो हर यूनिट जो है फाइनल प्रोडक्ट जो है कार है मान लेते हैं, तो कार को बना के बेचोगे तो कस्टमर से आप क्या लोगे, उस गाड़ी के पैसे लोगे। उस प्राइस के अंदर मटेरियल का खर्चा, लेबर का खर्चा, वेरिएबल ओवरहेड का खर्चा, फिक्स्ड ओवरहेड का खर्चा, प्रॉफिट सब जुड़ा हुआ है उस गाड़ी के प्राइस के अंदर। तो जैसे ही आप कस्टमर से वो पैसे लोगे तो आप क्या बोलोगे, हम लोगों ने एक तरीके से कस्टमर से फिक्स्ड ओवरहेड के भी पैसे ले लिए। तो उसको आप बोलेंगे हम लोगों ने 5305 कार्स सेल की और उनको सेल करके 24 रुपीज़ के नाम से फिक्स्ड ओवरहेड रिकवर कर लिया। तो आप बोलेंगे हम लोगों ने, देखो यहाँ पे ये हमारा रिकवर्ड ओवरहेड हो गया। और आपने प्लान कितना किया था हमारा खर्चा करने का, आप बोलेंगे हमने प्लान किया था कि वन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड का खर्चा करेंगे, उतना रिकवर करेंगे, बट यहाँ पे कंपैरेटिवली कम रिकवर किया कि ज़्यादा रिकवर किया वो पता लगा लेते हैं। तो आप बोलेंगे five thousand three hundred and five multiplied by twenty four minus one lakh forty four thousand. तो आप बोल देंगे इनका जो फाइनल नंबर आता है वो सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स एटी ही आता है, वो भी एडवर्स आता है। क्यों? क्योंकि आपने कम रिकवर किया कस्टमर से, राइट। तो आप बोल देंगे इस दोनों तरीकों से हम लोग वॉल्यूम वेरिएंस को कैलकुलेट कर सकते हैं। वॉल्यूम वेरिएंस के बाद में जो नेक्स्ट वेरिएंस होता है उसको हम लोग बोल देते हैं फिक्स्ड ओवरहेड कॉस्ट वेरिएंस, ठीक है। देखो फिक्स्ड ओवरहेड कॉस्ट वेरिएंस नहीं निकाल के पहले अपने एक्सपेंडिचर वेरिएंस निकाल लेते हैं। ओवरहेड एक्सपेंडिचर वेरिएंस, तो एक्सपेंडिचर वेरिएंस हम लोग कैसे निकालते हैं? एक्सपेंडिचर वेरिएंस निकालने के लिए हम लोग बहुत ही सिंपल काम करते हैं। क्या होता है, आप बोलेंगे देखो हम लोगों ने प्लान किया था वन लाख फोर्टी फोर का खर्चा करेंगे, हमने किया खर्चा वन लाख फोर्टी टू का ही, कम खर्चा किया ना। देखो ये खर्चा है, ये खर्चा है, यहाँ पे ये जो लिखा था ये रिकवरी थी, अलग अलग चीज़ें हैं, ठीक है। वन फोर्टी फोर का खर्चा प्लान किया था, वन फोर्टी टू का ही हुआ, तो कम खर्चा हो गया। तो आप बोलेंगे ये तो बहुत अच्छी बात है, वन लाख फोर्टी फोर का प्लान था, वन फोर्टी टू का खर्चा हुआ, मतलब टू थाउजेंड सेव हो गया, तो टू थाउजेंड आपका एक्सपेंडिचर वेरिएंस फेवरेबल आ गया। ये फेवरेबल के बाद में थर्ड हम लोग जो पता लगाएंगे उसको बोलते हैं fixed overhead cost variance. Fixed overhead cost variance क्या हो गया? आप बोलेंगे सिंपली जो वॉल्यूम वेरिएंस है एंड एक्सपेंडिचर वेरिएंस उन दोनों का नेट इम्पैक्ट। तो आप बोल देंगे ये सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स एटी हमारा एडवर्स है, प्लस ये जो टू थाउजेंड है ये फेवरेबल है, इन दोनों का इम्पैक्ट हो गया fourteen thousand six hundred and eighty. ये हमारा adverse fixed overhead cost variance हो गया है, ठीक है। ये फिक्स्ड ओवरहेड कॉस्ट वेरिएंस के बाद में फोर्थ के ऊपर जो आते हैं हम लोगों को इसमें जो पूछा है उसके ऊपर उसका नाम मैं लिख देता हूँ आपका कैलेंडर वेरिएंस, ठीक है।
Calendar variance. Calendar variance का मतलब क्या है? अब देखो कैलेंडर वेरिएंस जब निकालेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर वापस से जाना पड़ेगा, थोड़ी डिटेल्स यहाँ पे और देखेंगे। देखो आपने प्लान किया था फैक्ट्री को कितने दिन चलाओगे, 25 डेज़। चलाया कितने दिन? आप बोलेंगे 24 डेज़ ही। 25 डेज़ का प्लान करके 24 डेज़ ही चलाया, मतलब अच्छा काम थोड़ी किया। जितनी ज़्यादा फैक्ट्री चलेगी उतना ज़्यादा प्रोडक्शन होगा, तो कंपनी के लिए उतना अच्छा है। लेबर की नज़र से सोचोगे तो लेबर तो सोचेगा कि मेरे से काम ही मत करवाओ, 25 दिन की जगह मेरे से एक दिन भी काम मत करवाओ। बट कंपनी की नज़र से सोचोगे तो 25 दिन फैक्ट्री चलती थी, लेकिन उन्होंने 24 डेज़ ही चलाई, मतलब एक दिन कम चलाई। ये डेटा मैं यहाँ पर भी लिख सकता हूँ, यहाँ पे 4 के अंदर डेज़ लिख देता हूँ कि आपका 25 डेज़ का प्लान था फैक्ट्री को चलाने का, बट आपने चलाई कितनी एक्चुअल में, 24 डेज़ ही। तो ये कंपनी के लिए बुरी बात हो गई ना, तो आप बोल देंगे हाँ कंपनी के लिए बुरी बात हो गई, तो 24 में से 25 घटाएंगे तब ये बुरी बात होगी, तभी तो नेगेटिव नंबर आएगा, तभी तो एडवर्स आएगा। इसको किससे मल्टीप्लाई करें? आप बोलेंगे ये नंबर ऑफ डेज़ हैं, डेज़, तो अगर ये डेज़ है तो इसको डे की रिकवरी रेट से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मैं यहाँ पे एक डे की रिकवरी रेट निकाल लेता हूँ, रिकवरी रेट पर डे कैसे निकालेंगे? आप बोलेंगे देखो हमारा टोटल खर्चा कितना था 1,44,000 का, और हमारे टोटल दिन कितने बजटेड 25 डेज़। तो आप बोल देंगे 1,44,000 जो है उसको हम लोग डिवाइड कर देंगे 25 डेज़ से, तो हमारे पास में क्या आता है 1,44,000 डिवाइडेड बाई 25 डेज़। तो आप बोल देंगे 5,760। ये जो रुपीज़ आते हैं रुपीज़ 5,760 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो आप बोलेंगे ये फाइनली हमारा 5,760 एडवर्स फिक्स्ड ओवरहेड कैलेंडर वेरिएंस आता है, मतलब एक दिन में हमारा इतना वेरिएंस हो गया है, ठीक है। अब बोलेंगे ये बात भी समझ में आ गई। कैलेंडर वेरिएंस के बाद में जो नेक्स्ट निकालेंगे उसको हम लोग बोलेंगे फिक्स्ड ओवरहेड कैपेसिटी वेरिएंस, ठीक है। देखिए फिक्स्ड ओवरहेड कैपेसिटी वेरिएंस में मैंने अलग से सेशंस में आप लोगों को बताया है कि इसमें बहुत सतर्क रहना है, बहुत सावधान रहना है। सबसे पहले तो नॉर्मल सोचना है, एकदम नॉर्मल सोचना है। कैसे सोचेंगे? यहाँ पे आ, मैं काम करता हूँ, थोड़ा सा इनको मैं थोड़ा सा ऊपर लिख देता हूँ ताकि और डेटा भी यहाँ पर आ सके। तो मैं यहाँ पर एक तो बजट लिख देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे एक्चुअल लिख देता हूँ। यहाँ पे मैं यूनिट लिख देता हूँ, अपना बजटेड यूनिट थी 6000 और एक्चुअल थी 5300 एंड, बहुत बड़ी लाइन बन गई, 5305, ये हमारी एक्चुअल नंबर ऑफ यूनिट्स थी, ठीक है। अब आप क्या बोलेंगे, देखो सुनना, आवर्स के ऊपर बात करते हैं, घंटों के ऊपर बात करते हैं, ठीक है। देखो एक प्रोडक्ट को बनाने के लिए आप बोल रहे हैं 4 आवर्स लगने चाहिए थे, राइट। तो आप क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे देखो भाई हमारे पास में यहाँ पर टोटल कितने आवर्स थे, टोटल आवर्स आप बोलेंगे ट्वेंटी फोर थाउजेंड हमारे पास में बजटेड आवर्स थे, राइट। या फिर आप ऐसे सोच लो कि छः हज़ार यूनिट्स थी, एक फाइनल प्रोडक्ट को बनाने के लिए फोर आवर्स लगने चाहिए थे, तो ये सिक्स थाउजेंड को बनाने के लिए ट्वेंटी फोर आवर्स लगने चाहिए थे, ये बजट के अंदर लिखा हुआ है। एक्चुअल के अंदर क्या हुआ, एक्चुअल के अंदर देखो, एक्चुअल के अंदर आप बोलेंगे हम लोगों ने एक दिन में एट फोर्टी आवर्स काम किया और हमने ट्वेंटी फोर डेज़ हमारी मशीन चलाई, तो आप बोलेंगे एट फोर्टी को ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे मैं एक आ, स्टार दे देता हूँ, स्टार को मैं डिफ़ाइन कर देता हूँ आपके लिए कि एट फोर्टी जो है उसको ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, आ, तो क्या आता है eight forty multiplied by twenty four, तो आप बोल देंगे वो आता है ट्वेंटी थाउजेंड वन सिक्सटी, ठीक है। अब सुनना मेरी बात, हम लोग निकाल रहे हैं फिग ये फिक्स्ड ओवरहेड कैपेसिटी वेरिएंस। देखो आपकी फैक्ट्री जो है उसकी ताकत थी चौबीस हज़ार घंटे चलने की, उसकी ताकत थी, उसकी कैपेसिटी थी ट्वेंटी फोर थाउजेंड आवर्स चलने की, बट वो चली कितना, twenty thousand one sixty hours ही। मतलब आपकी एक स्कूल है, अगर वो दिन में चलती है वेल एंड गुड, स्कूल की कमाई हो रही है। अगर वो रात में भी चलती तो आप बोलते बहुत बढ़िया, क्योंकि रात में भी क्या स्कूल की कमाई हो रही है। मतलब जितना ज़्यादा टाइम स्कूल चलती उतना ज़्यादा स्कूल के फ़ायदा होता। बट यहाँ पे क्या है कि ये ट्वेंटी फोर थाउजेंड चलनी चाहिए थी, लेकिन फैक्ट्री चली बीस हज़ार एक सौ साठ घंटे ही। तो आप बोल देंगे कि twenty thousand one sixty hour चली, हमारे लिए बुरी बात है। अब बुरी बात का मतलब कौन सा नंबर पहले लेना है, नेगेटिव नंबर जिससे आएगा उसको पहले लेना है, राइट। तो बीस हज़ार एक सौ साठ माइनस ट्वेंटी फोर थाउजेंड, आप बोल देंगे ये क्या है, आप बोल देंगे ये आवर्स है। अगर ये आवर्स है तो इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, आप बोलेंगे इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग रिकवरी रेट पर आवर, एक घंटे की रिकवरी रेट से मल्टीप्लाई करेंगे। वो कैसे निकालेंगे, आप बोल देंगे यहाँ पर अब मैं मैंने हैश भी लगा दिया, स्टार भी लगा दिया, डबल हैश लगा देता हूँ अभी, ठीक है। तो डबल हैश को यहाँ पे डिफाइन कर देते हैं। आप क्या बोलेंगे कि मेरा one lakh forty four thousand rupees का खर्चा है और इसको किससे डिवाइड करेंगे, आप बोल देंगे हमारे टोटल आवर्स थे ट्वेंटी फोर थाउजेंड आवर्स, तो हमारा एक घंटे का खर्चा कितना हो गया, आप बोल देंगे one lakh forty four thousand divided by twenty four thousand hours, तो आप बोल देंगे सिक्स रुपीज़ का एक घंटे का हमारा खर्चा हो गया बजटेड। तो इसको सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, हमारे पास में एक नंबर आता है, देखते हैं, बोलेंगे twenty thousand one sixty minus twenty four thousand multiplied by six, ठीक है। देखो इसके थ्रू एक नंबर आता है twenty three thousand zero forty. हम लोगों ने ये हमेशा से समझा है कि ये फाइनल आपका फिक्स्ड ओवरहेड कैपेसिटी वेरिएंस नहीं होता है, ध्यान रखना ये नहीं होता है। अगर ये कर दिया तो ये गड़बड़ हो जाएगी। आप क्या बोल देंगे, ये एक्चुअली ये हमारा एडवर्स एक नंबर आता है, ठीक है। आपको हमेशा हमेशा क्या करना है, इसमें से लेस करना है। क्या करना है, लेस ऑलवेज। आपका कैलेंडर वेरिएंस। कैलेंडर वेरिएंस को आपको लेस करना है, तब जाके आपका फिक्स्ड ओवरहेड कैपेसिटी वेरिएंस आएगा। तो आप इसमें माइनस का साइन लगाना। देखो ये खुद ही भी माइनस में है, इसका मतलब ये नहीं है मैं ये एडवर्स होने की वजह से माइनस का साइन नहीं लगा रहा, ये तो मैं माइनस का साइन लगाऊंगा ही लगाऊंगा। दूसरी तरफ इसको लिखेंगे माइनस का ये फाइव थाउजेंड सेवन सिक्सटी, ये खुद नंबर एक माइनस का है, ठीक है। अब देखो ये एडवर्स का मतलब इसको एक तरीके से माइनस का ट्वेंटी थ्री थाउजेंड फोर्टी लिख सकते हैं, ये माइनस माइनस आपस में टकरा के प्लस बन गया और ये five thousand seven sixty positive लिख दिया। ये अगर आप नहीं घटा के आए ना एग्जाम में तो आपका गलत हो जाएगा आंसर, ध्यान रखना, ठीक है। तो आप बोलेंगे इसमें हम लोगों ने फाइव थाउजेंड सेवन सिक्सटी इसको एडजस्ट किया, तो आप बोलेंगे हमारा जो बचा हुआ आता है वो सत्रह हज़ार दो सौ अस्सी आता है, जिसको हम लोगों ने क्या बोल दिया, ये हमारा फिक्स्ड ओवरहेड कैपेसिटी वेरिएंस है जो कि एक एडवर्स नंबर है, ठीक है। इसको ध्यान में हमेशा से रखना है, कैलेंडर वेरिएंस करना है, दो ही बातें ध्यान रखनी है, एक तो माइनस का साइन लगाना है और दूसरा इसके यहाँ पर अगर एडवर्स है तो एक और माइनस का साइन लगा देना है, अगर यहाँ पे फेवरेबल है तो यहाँ पे प्लस का साइन लगा देना है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। अब fixed overhead efficiency variance, efficiency variance के लिए हमने एक अलग से बात हमेशा समझी है, जिसको मैंने लिख दिया फिक्स्ड ओवरहेड, एक सेकेंड, एफिशिएंसी वेरिएंस, समझना। एफिशिएंसी वेरिएंस के लिए हम लोगों ने समझा है कि एफिशिएंसी वेरिएंस में मान लो कि ये लेबर की तरह निकलेगा, सब चीज़ें भूल जाओ, मान लो कि ये लेबर की तरह निकलेगा, तो आप क्या बोलते हैं, अगर हम लोग लेबर का एफिशिएंसी वेरिएंस निकालते तो हम लोग क्या बनाते हैं लेबर के एफिशिएंसी वेरिएंस में, तो आप बोलते हैं हम लोग तीन कॉलम बनाते हैं, budget, standard and actual, right ना। आप बोलेंगे हाँ भाई ये वाली बात से तो अग्री करते हैं, तीन कॉलम बनाते। यूनिट कितने लिखते हैं आप, बजट में लिख देते सिक्स थाउजेंड, एक्चुअल में five thousand three hundred and five, और जितनी एक्चुअल में यूनिट्स होती है उतनी स्टैंडर्ड में लिखते हैं, तभी तो इन दोनों को कंपेयर कर पाएंगे। तो ये स्टैंडर्ड में लिख देते हैं। आप यहाँ पे लिख देते हैं आवर्स, क्या लिखते हैं यहाँ पे ट्वेंटी फोर थाउजेंड आवर्स, और एक्चुअल में कितने आवर्स लगे हैं हमारे ट्वेंटी थाउजेंड वन सिक्सटी, यहाँ से उठा लिया मैंने एक्चुअल आवर्स, ठीक है। अब सुनना, बस एफिशिएंसी हमेशा आवर्स में ही होती है। एफिशिएंसी वेरिएंस में लेबर अगर आप करते तो आप क्या बोलते, ये five thousand three hundred five units को बनाने के लिए, फाइनल प्रोडक्ट को बनाने के लिए कितने आवर्स लगने चाहिए थे। आप क्या बोलेंगे, सिक्स थाउजेंड को बनाने के लिए ट्वेंटी फोर लगने चाहिए, मतलब ट्वेंटी फोर थाउजेंड आवर्स लगने चाहिए आपके सिक्स थाउजेंड यूनिट के लिए। तो आप बोलेंगे five thousand three hundred and five के लिए कितने आवर्स लगने चाहिए। यही लेबर में हम लोगों ने आज तक किया है और यही आगे भी करेंगे, सेम फिक्स्ड ओवरहेड वेरिएंस में करेंगे। तो आप बोलेंगे आ, एक second, five thousand three hundred and five multiplied by तो ये आपका आता है twenty one thousand two hundred and twenty. इसको सॉल्व करके देखेंगे। अब हम लोगों का एफिशिएंसी वेरिएंस निकालना है, सिंपल सी बात है, इतने आवर्स लगने चाहिए थे, इतने लगे। आप क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे twenty one thousand two hundred and twenty hours लगने चाहिए थे, लगे कितने, twenty thousand one sixty hours लगे। कम आवर्स लग गए ना, इतने आवर्स लगने चाहिए थे, लगे इतने ही आवर्स, कम आवर्स लग गए, राइट। तो कम आवर्स लग गए तो ये तो आप बोलेंगे हमारे लिए अच्छी बात है। किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, आप बोलेंगे रिकवरी रेट पर आवर, एक घंटे की रिकवरी रेट से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे। ऊपर भी हम लोग निकाल के आए थे एक घंटे की रिकवरी रेट जो कि छः रुपये थी, तो वो छः रुपये ही यहाँ पे भी लिख देते हैं, सिक्स से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा ये क्या आता है देखते हैं, twenty thousand one sixty multi, ये जो दोनों का गैप ले लिया मैंने और इसको सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, तो आप बोल देंगे ये आता है हमारा six three six zero favourable variance, six three six zero favourable variance, बहुत अच्छी बात है, राइट। तो इस तरीके से हम लोगों ने फिक्स्ड ओवरहेड एफिशिएंसी वेरिएंस भी निकाल दिया, ठीक है। अब एक बात ध्यान रखो, देखो आप एक काम करो, आप ये जो अपना calendar variance, efficiency variance and capacity variance जो है, इन तीनों को ऐड करो। तो एक एडिशन करके दिखा देता हूँ मैं किन तीनों का। एक तो ये five thousand seven sixty adverse है, five thousand seven sixty adverse है, प्लस दूसरा seventeen thousand two eighty adverse है, plus six thousand three hundred and sixty favourable है। तो अभी एक नंबर इनको कैलकुलेट करके मैं दिखाता हूँ क्या आता है आपका। तो six three six zero, six three six zero, तो आपका एक नंबर आता है जिसको हम लोगों ने sixteen thousand six eighty adverse लिखा है। देखो ये सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स एटी अपने लोगों ने ऊपर कहीं पर भी निकाला था, कहीं और भी, ये देखो यहाँ पे निकाला हुआ है। मतलब कि फिक्स्ड ओवरहेड वॉल्यूम वेरिएंस क्या होता है, ये यहाँ पर नंबर आया है। ये फिक्स्ड ओवरहेड वॉल्यूम वेरिएंस जो है ये आपका वॉल्यूम वेरिएंस है, ये किसके बराबर होता है, आप बोल देंगे ये calendar plus capacity plus efficiency, तीनों को जब हम लोग ऐड कर देंगे ना तो उसको हम लोग फिक्स्ड ओवरहेड वॉल्यूम वेरिएंस हमारा बोल देंगे, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये बात समझ में अच्छे से आई होगी। I see you in the next session and thank you for watching this.